ये देश उस बात को कभी नहीं भुला सकता है अधिश मोदाया 27 सितंबर 2013 हमारे देश के सम्मानिय प्रधान मंत्री डक्टर मनमों सिंग जी अमेरिका में थे ये अमेरिका के राश्मत्ति के साथ उनका बायो लेटरल टाक हो दा था देश के सम्मानिय नेता थे हिंदुस्तान की केबिनेट जिसमें फारुक अब्दुला साथ बैठते थे एंटरी साथ बैठते थे सरत पवार साथ बैठते थे इस देश के गण माने वरिष्ट अनुभवी नेता बैठते थे उस केबिनेट ने जो निर्णे किया उस निर्णे को 27 सितंबर 2013 पत्रकाय प्तुनाओं में भाशन करना अलग चीज है तुम कहते हो गरीभी अटाओंगे लेकिन तुमें मालूं नहीं हम कौन है अरे हमने गरीभी की जड़े इतनी जमादी हैं इतनी जमादी तुम उखड जाओगे लेकिन उखड नी पाओगे यह वह सही है कि मुझे यहाँ आने के बाद को पता चला कि इतनी जड़े जवाई है आपके इतनी जड़े जवाई है आपके अर इसलिए मैंने पिछी बार भी कहा था इस बात का कोई इनकार नहीं करेगा कि इस देश के साथ साल के इकार काल में अगर हम गरीबों का भला कर पाए होते हैं तो आज मेरे देश के गरीबों को मिट्टी उठाने के लिए गड़ा खोदने के लिए मजबूर नहीं होना पर विए मेकिन इंडिया की मिजग उड़ा रहे हैं हुँ राटा इंडियों कि अ एIch मेकिन इंडिया देश के लिए हैं अ gone क beamsες ए उस अदिए हड़ी नहीं हुआ सफल होने के लिए कि यह पन्ना चाइब सफल होने में क्या कमिया हे उसकी चर्षा पूनी चाहिए विपक्ष मैं भी ऐसे होनहार साउसद है ऐसे तेजस वी साउसद है और मैं मानता हूं को सुनना उनके विचार अपने आप में बहुत बड़ी एसेट है लेकिन अगर सदन चलेगा तो उनको बोलने का आपसन मिलेगा अगर वो बनेंगे बोलेंगे तो बहुत उनकी जयजयकार होगी तब हमारा क्या होगा यह चीता सता रही है थैंक्स मुझे बहुत प्रमान पत्रत 14 साल से मिल रहे हैं एक और सही मैं आपका बहुत आभारी हो और सर जुका करके आपका अधर करता हूं कि हम और कोई भी नई योजना लाएं नरी तरीके से लाएं तो कुछ लोगों को अमर तो बढ़ती हैं लेकिन समझ नहीं बढ़ती है तो समझने में बड़ी बेर लेका है कुछ लोगों का इसा रहता है और इसलिए चीजे समझने में बड़ा समझ जाता है कुछ लोग तो समय बीटने के बाद भी चीजे समझ नहीं था कुछ बाते ऐसी है जो आपी की तो देन है अब हमने एक अभियान चलाया स्कूलों में टृइलेट बनाने का अब ह принципе अगर फिलू छै कि मोडेजी कि अमने हमारे कारेकालब वें सभी स्कूलों में टृइलेट बना दियों तो तुम क्या करते नहीं नहीं बनाए इतने चाहर सुल्जा आप कह सकते हैं देखो हमने अगर हमारे कायरकाल में कर दिया होता है तो तुम्हारे लिए हमने छोड़के आपकी कितों देने आज आधी के इतने सालों बाद अंधरे में डूबे हुए हो और अगर हम उन गावों में बिजली पहुंचाएं तो आप गर्व से कह सकत हो कि मोदी जी यह थारा हजार हमने हमारी तो देन है तभी ताप कर रहे हो और इसलिए आपी की देन है